बताना चाहती हूँ, माशाल्लाह माह रमज़ान की आमद है और आपको ये पता है कि एक तो ये है कि हुकूमत महंगाई करती है जो कि उन्होंने की है, और अब हमारे मुसलमान भाई महंगाई करेंगे क्योंकि वो भी तो शामिल है ना, अपना हिस्सा तो वो भी डालेंगे। और आज आटे की लाइन में आप देखें, गरीब ये सोचता है कि कहाँ से हमें मुफ्त आटा मिलेगा या कंसेशन रेट पे मिल जाएगा। वो लाइनों में लगे चार आदमियों की अमवात हो गई, किसके ज़िम्मे है ये, कौन इस खून को अपने सर पे लेगा? ये इम्पोर्टेड की नाकिस पॉलिसियों की वजह से ये सब कुछ हो रहा है ना, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे गरीब आवाम को हम एक खान साहब इसको वेलफेयर स्टेट बनाना चाहते हैं। वेलफेयर स्टेट में ये होता है कि गरीब के हुकूक होते हैं। इस गवर्नमेंट ने जब से ये ग्यारह महीने से आई है, कौन से हक दिए हैं गरीब को? ये तो एक महंगाई मुकाओ मार्च कर रहे थे, महंगाई तो मुकी ना मुकी, गरीब मुक रहे हैं इस दुनिया से, अब इस पाकिस्तान से।
तो ये सारा अटेंशन हटाने के लिए ये zaman park में एपिसोड किया गया।
जाहिर सी बात है इनके पास कोई परफॉर्मेंस तो है नहीं जिसको ये शो कर सकते हो, तो किस तरह आवाम की तवज्जो हटाएं कि जी ये महंगाई है, रमज़ान आ रहा है, लोग हम पे चढ़ाई ना कर दें। उनको एक इजी टारगेट खान साहब मिलते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने कभी कोई करप्शन नहीं की है, उनके खिलाफ कोई केसेस नहीं है, बेबुनियाद बातें निकाल के आ जाते हैं खान साहब के घर पे आ, हल्ला बोलने के लिए। आप देखिए कौन से सूबे, कौन सा कोना है जहाँ से खान साहब के सिपाही, खान साहब के वर्कर्स, खान साहब के चाहने वाले यहाँ zaman park नहीं पहुँचे। मैं खुद कराची से आई हूँ जी, मैं खुद कराची से तशरीफ़ लाई हूँ, मैं और मेरी फ्रेंड दोनों।
आप तशरीफ़ कहाँ से लाई हैं? आप कहाँ से तशरीफ़ लाई हैं?
वहाँ पर कुछ हालात नहीं बन रहे थे कि हमें कोई हमारे साथ सपोर्ट करता या साथ आता। हमने कहा नहीं जी, हमने खान साहब के लिए जाना है, और हम दो अकेली ख़वातीन ट्रेन का सफ़र करते हुए यहाँ खान साहब से मिलने आए हैं zaman park, उनके सॉलिडारिटी में उनका साथ देने के लिए।
इंशाअल्लाह, thank you.
Thank you.